नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, एलटी टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर हमने एक विशेष सीरीज़ चलाई है जिसमें हम आपको टॉपिक वाइज एमसीक्यू प्रोवाइड करवाते हैं। आशा करते हैं यह सीरीज़ आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो रही होगी और आपको आने वाले एग्ज़ाम में भी काफ़ी हेल्प करेगी। दोस्तों, यह समय बहुत अमूल्य है, इसको बिल्कुल भी वेस्ट मत करिएगा। इसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा समय का सदुपयोग करें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करें। ऐसे कठिन टॉपिक जो कि आपको समझ में नहीं आते हैं उनको आप ज़्यादा समय दीजिए, क्योंकि यही वक्त है दोस्तों अपने आप को तराशने का, अपने आप को परफेक्ट बनाने का, अपने आप को कॉम्पिटिटिव बनाने का। और यही समय है दोस्तों अपनी कमियों को ढूंढकर उनका निराकरण करने का। दोस्तों, हम लोग इसमें आपकी जितनी भी हेल्प हो सके उतनी करने का प्रयास जारी रखेंगे। तो इसी क्रम में आज हम आपके लिए 70 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं जो कि एनसीएफ पर आधारित है, यानी कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005। इस पर 70 महत्वपूर्ण एमसीक्यू दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे। बहुत अच्छे ये एमसीक्यू होने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखेगा। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक ऑलरेडी अबाउट सेक्शन में अवेलेबल है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है ncf 2005। आगे बढ़ने से पहले हमने पिछली वीडियो में अधिगम के सिद्धांत बताए थे और उसमें हमने 75 महत्वपूर्ण एमसीक्यू सॉल्व करवाए थे। उसमें दोस्तों दो क्वेश्चन में करेक्शन करना है। पहला, निम्न में से किस सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहते हैं? हमने गलती से उसे उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत बताया था, ये गलत है दोस्तों। इसका राइट आंसर है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, जो कि बी एफ स्किनर के द्वारा दिया गया था। इन्होंने दोस्तों पुनर्बलन का बहुत ज़्यादा प्रयोग किया है, इसलिए इनके सिद्धांत को पुनर्बलन का सिद्धांत भी बोला जाता है, क्योंकि आपने देखा था एक्सपेरिमेंट में जैसे कि एक अस्पष्ट उद्दीपक था और स्किनर बॉक्स में चूहे को रखा गया, चूहा इधर से उधर भागा, उसने लीवर दबाया और उसको भोजन मिला। तो उसके बाद जैसे ही उसको भोजन मिला तो उसको पुनर्बलन मिला और उसके बाद वो लीवर दबा के भोजन प्राप्त करना सीख गया। तो यहाँ पर पुनर्बलन का सिद्धांत ही क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत कहा जाता है। इसके अलावा एक और सक्रिय अनुक्रिया सिद्धांत, अभी माफ करना उसका प्रश्न मेरे पास अवेलेबल नहीं है। सक्रिय अनुक्रिया का सिद्धांत थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? हमने गलती से उसे अभ्यास का नियम बताया था, इसको आप दोस्तों प्रभाव का नियम कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर करेक्शन करना। ये दोस्तों प्रभाव के नियम पर आधारित है। सक्रिय अनुक्रिया भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत ही है, तो सक्रिय अनुक्रिया दोस्तों प्रभाव के नियम पर आधारित है, थॉर्नडाइक के प्रभाव के नियम पर यह आधारित है। तो चलिए अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, किसकी अध्यक्षता में विद्वानों ने ncf 2005 तैयार किया? थोड़ा सा हम एनसीएफ के बारे में जान लेते हैं दोस्तों। एनसीएफ का मतलब होता है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क। यह एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया गया है। पहले तो आप इसको याद रखेंगे, एनसीईआरटी द्वारा दोस्तों यह तैयार किया गया है और यह अभी तक का सबसे नवीनतम दस्तावेज है। ये कैसा दस्तावेज है? यह वैसा दस्तावेज है दोस्तों जो कि विद्यालय को बताता है कि आपने क्या पढ़ाना है और कैसे पढ़ाना है। कहने का मतलब ये पाठ्यक्रम निर्धारण से संबंधित है। ये एक तरीके से स्कूल में शिक्षा कार्यक्रमों के भीतर पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, पुस्तकें कैसी होनी चाहिए, कैसी शिक्षण प्रथाओं का आप चयन करेंगे, ये उसके बारे में रूपरेखा प्रदान करता है। तो इसलिए इसको नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क बोला जाता है। सिंपल शब्दों में आप समझ गए होंगे। उसके बाद ये दोस्तों अभी तक का नवीनतम दस्तावेज है। इससे पहले तीन ऐसे रूपरेखाएं आई हैं जिनको आपने ध्यान में रखना है। सबसे पहले 1975 में आई थी, इसके बाद आई थी दोस्तों 1988 में, और अगली आई थी 2000, और फिर इसके बाद 2005 में इसको बनाया गया। ठीक है, तो ये अभी तक का नवीनतम दस्तावेज है, ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। प्रोफेसर यशपाल थे, उनकी अध्यक्षता में इसको बनाया गया। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब इसमें अब कई सारे क्वेश्चन इसमें बन जाएंगे। ठीक है, उसके अलावा इसको 22 भाषाओं में बनाया गया है, ये भी आपने ध्यान में रखना है। ठीक है, जो हमारी आठवीं अनुसूची में जितनी भाषाएं हैं ना, उनमें इसको बनाया गया है। ठीक है, और रविंद्रनाथ टैगोर हैं, उनका एक प्रसिद्ध निबंध है जिसका नाम है जिसका नाम है दोस्तों सभ्यता और प्रगति। ठीक है ना, सभ्यता और प्रगति, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, सभ्यता और प्रगति। ठीक है, इससे इसकी शुरुआत होती है। तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन इस तरीके के आ सकते हैं दोस्तों। तो पहला तो आपको समझ में आ गया, प्रोफेसर यशपाल की अध्यक्षता में इसको बनाया गया। ठीक है, इसके अलावा इसका प्रमुख सूत्र है लर्निंग विदाउट बर्डन। ठीक है, ये भी आप याद करो, लर्निंग विदाउट बर्डन यानी कि शिक्षा बिना भार के। ठीक है ना, शिक्षा बिना बोझ के, ये भी आप कह सकते हैं। चलो अब आगे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इसके बाद ncf 2000 का मुख्य शिक्षा सूत्र शिक्षा बिना बोझ के, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये कब आया? देखिए 1993 में ये आया था, ये आपको ध्यान में रखना है। फैक्चुअल क्वेश्चन है, 1993, आप इसको ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न, ncf 2005 के अंतर्गत परीक्षा सुधारों में किस सुधार को सुझाया गया है? इन्होंने कई तरह के सुधार दिए थे दोस्तों, जो एग्जाम से भी रिलेटेड थे कि परीक्षाओं में क्या-क्या सुधार किया जाए। तो इसमें सामूहिक कार्य मूल्यांकन, सतत मूल्यांकन और खुली पुस्तक का परीक्षा मूल्यांकन, ये दोस्तों तीनों के तीनों इसमें सुधार के रूप में सुझाए गए हैं। सामूहिक कार्य मूल्यांकन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी भी ग्रुप, जैसे हम ग्रुप में कार्य करते हैं या ग्रुप डिस्कशन करते हैं तो उसका मूल्यांकन करना, सतत मूल्यांकन करना, खुली पुस्तक की परीक्षा का मूल्यांकन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सभी सुधार इसके द्वारा सुझाए गए हैं, ये भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। विद्यालय शिक्षा का अब तक का नवीनतम राष्ट्रीय दस्तावेज है। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि विद्यालय शिक्षा का अब तक का नवीनतम दस्तावेज कौन है, ncf 2005 है, ठीक है। अभी कई लोग राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को बोलेंगे, तो अभी तो दोस्तों क्वेश्चन के हिसाब से इसका आंसर यही होना चाहिए। अगर राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आता है तो फिर आपका क्वेश्चन आंसर अलग होगा, ठीक है। इसके बाद किस मंत्रालय की पहल पर ncf 2005 तैयार किया गया था? देखिए दोस्तों, यह तैयार किया गया था मानव संसाधन विकास मंत्रालय की पहल पर इसको तैयार किया गया। ऑफ कोर्स मानव संसाधन मंत्रालय के अंतर्गत ही शिक्षा मंत्रालय आता था, तो उसी की पहल पर यह तैयार किया गया था। ncf 2005 में किन शिक्षण सूत्रों का अधिकतम प्रयोग का सुझाव दिया गया है? शिक्षण सूत्र के बारे में अगर आप अच्छे से जानते होंगे तो आप इसको इजीली आंसर कर सकते हो। असमान गति, ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त, आदर्श ज्ञान या फिर लंबाकार विकास। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ज्ञात से अज्ञात और मूर्त से अमूर्त की ओर। कोई चीज़ अगर आपको ज्ञात है तो ज्ञात से आप क्या करते हैं, अज्ञात की ओर को बढ़ते हैं। मूर्त से मतलब जो चीज़ आपके सामने है आप उसके बारे में तो सोच सकते हैं। अमूर्त का मतलब क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट, जो आपके विचारों में है तो उसके बारे में सोचना, वो आपका अमूर्त चिंतन है। तो आप अमूर्त की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर जाइए। इसलिए इन्होंने गणित पर भी बहुत ज़्यादा बल दिया है। इसके अलावा अगला प्रश्न ncf 2005 के अनुसार मार्गदर्शक सिद्धांत में निहितार्थ है। कहने का मतलब है कि इन ऑप्शन में से कौन सा मार्गदर्शक सिद्धांत है। दोस्तों इनके द्वारा पाँच मार्गदर्शक सिद्धांत दिए गए हैं। हालाँकि मैंने ncf पर एक वीडियो डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में बनाई है, आप जाके उसको देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूँगा। तो इनके पाँच दोस्तों मार्गदर्शक सिद्धांत हैं, उनमें से एक है ज्ञान को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ना, ठीक है। इसके अलावा और भी हैं, जैसे पढ़ाई को रटने की प्रणाली से मुक्त करो, पाठ्यचर्या पाठ्य पुस्तक केंद्रित ही ना रह जाए, मतलब करिकुलम को ब्रॉड करना है, है ना। जैसे आज के ज़माने में हम करिकुलम की डेफिनेशन पढ़ते हैं कि स्कूल में होने वाली समस्त गतिविधियों से उसका रिलेशन है, ठीक है ना। तो पाठ्यचर्या का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि बस वो पाठ्य पुस्तक केंद्रित रह जाए, ठीक है ना। कक्षा कक्ष की गतिविधियों से आप कक्षा कक्ष को गतिविधियों से इस तरह से जोड़ा जाए, इसको लचीला बनाया जाए, ठीक है। परीक्षाओं में भी लचीलापन लाया जाए, जैसे कि उन्होंने टेंथ की कक्षा को ऐच्छिक बना दिया, मतलब टेंथ की जो एग्ज़ाम है उसको ऐच्छिक बना दिया गया, मतलब वॉलेंट्री, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके इन्होंने मतलब कुछ अपने पाँच मार्गदर्शक सिद्धांत बताए हैं, इनको आप ध्यान में रखना है, ठीक है। तो उसमें से एक आपका क्या है, ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना। इसके बाद अगला प्रश्न ncf 2005 का प्रमुख सूत्र है। मैंने जैसे बोल बोला आपको, एजुकेशन विदाउट बर्डन, यानी शिक्षा बिना भार के, या फिर हम कह सकते हैं बिना भार के अधिगम, इस तरह से भी इसको बोल सकते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, ncf 2005 का प्रारंभ रविन्द्रनाथ टैगोर के किस निबंध से होता है? जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, इसका क्या आंसर है दोस्तों, सभ्यता एवं प्रगति। इससे, इस निबंध से इसकी शुरुआत होती है, आप ये ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न, ncf 2005 के अध्याय विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण में बताया गया है। आपको बताना है कि जो ncf के अध्याय है विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण, उसमें क्या बताया गया है। विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण का समाज पर प्रभाव, विद्यालय एवं कक्षा के वातावरण का शिक्षक पर प्रभाव, या वातावरण के भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक आयाम का अधिगम पर प्रभाव। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है जो आपके विद्यालय और कक्षा के वातावरण का भौतिक एवं मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक आयाम का अधिगम पर प्रभाव पड़ता है, उसको इसमें बताया गया है। ये चैप्टर है विद्यालय एवं कक्षा का वातावरण कि किस तरीके से आपके वातावरण के भौतिक और मनोवैज्ञानिक आयाम अधिगम को प्रभावित करते हैं, ये इसमें बताया गया है, ठीक है। अगला प्रश्न, करिकुलम किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी का, फ्रेंच का, अरबी का या फिर लैटिन का? देखिए दोस्तों, करिकुलम शब्द लैटिन भाषा से अंग्रेजी में लिया गया है। यह लैटिन के शब्द कुरेर से बना है, ठीक है ना, कुरेर, कुरेर को बोलते हैं दौड़ का मैदान। तो यहाँ पर आपका राइट ऑप्शन क्या है दोस्तों, लैटिन। यह लैटिन भाषा का शब्द है जो कि अंग्रेजी में लिया गया है, तो लैटिन में इसको कुरेर बोला जाता है, ठीक है। इसके बाद एक और महत्वपूर्ण प्रश्न, सामाजिक अध्ययन शिक्षण का राष्ट्रीय पाठ्यक्रम कब बनाया गया? बहुत इंपॉर्टेंट ये दोस्तों क्वेश्चन है। जो आप सोशल स्टडी पढ़ते हैं ना, सामाजिक अध्ययन, इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र और इसके अलावा इकोनॉमिक्स, तो इसका राष्ट्रीय पाठ्यक्रम कब बनाया गया दोस्तों? इसका राइट आंसर है 2005। बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। 2005 ncf 2005 के टाइम पर ही इसको लाया गया और बहुत ये इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में कई सारे सुझाव दिए गए, बहुत चीज़ें इसमें बताई गई है ncf में सामाजिक अध्ययन अध्ययन के बारे में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसके बाद ncf 2005 की कार्यशाला कहाँ पर आयोजित की गई, यानी कि इसकी वर्कशॉप कहाँ पर आयोजित की गई? ऑफ कोर्स एनसीईआरटी द्वारा इसको बनाया गया है, तो एनसीईआरटी नई दिल्ली में इसको आयोजित की गई इसकी वर्कशॉप, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे।
अगला प्रश्न, ncf 2000 में बल दिया गया है, भविष्य के लिए शिक्षा, परीक्षा के लिए शिक्षा, रोजगार के लिए शिक्षा या फिर शांति के लिए शिक्षा। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों शांति के लिए शिक्षा। एनसीएफ में शांति के लिए शिक्षा पर बल दिया गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न, ncf 2005 में बताया गया है, भारत श्रेष्ठ है, शिक्षक श्रेष्ठ है, सपनों के भारत को धरातल पर उतारने की युक्ति या फिर बालक श्रेष्ठ है। दोस्तों इसका राइट आंसर है सपनों के भारत को धरातल पर उतारने की युक्ति, यानी कि इन्होंने वो मेथड बताई है जिससे हम सपनों के भारत को धरातल पर उतार सकते हैं, यानी कि यथार्थ में हम वो चीज़ें कर सकते हैं। क्या हम करिकुलम अपना सकते हैं, क्या टीचिंग टेक्निक्स होनी चाहिए, क्या शिक्षण विधियाँ होनी चाहिए, स्कूल में किस तरीके का पाठ्यक्रम लागू होना चाहिए, वो सारी युक्तियाँ इनके द्वारा बताई गई, क्योंकि शिक्षा के माध्यम से ही हम सपनों के भारत को धरातल पर उतार सकते हैं। कहने का मतलब है कि ऐसा भारत जहाँ हर व्यक्ति शिक्षित हो, हर व्यक्ति को रोजगार प्राप्त हो, तो यहाँ पर इन्होंने ये टेक्निक इसमें बताई है। इसके बाद अगला प्रश्न, यशपाल शर्मा समिति में कुल कितने सदस्य थे? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, इसमें 38 सदस्य थे। वैसे कई जगह पर 35 सदस्य भी दिया हो सकता है, लेकिन इसका राइट आंसर मोस्ट प्रोबेबली 38 सदस्य ही होना चाहिए। ठीक है। अगला प्रश्न, ncf 2005 के अनुसार सीखना है, यानी कि इन्होंने अधिगम को किस तरीके से परिभाषित किया है? मानसिक विकास, शिल्पकला केंद्र एवं व्यावसायिक ज्ञान, पढ़ना और लिखना, ज्ञान का विकास करना, लिखना और याद करना। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? मानसिक विकास, शिल्पकला केंद्र एवं व्यावसायिक ज्ञान। तो इन्होंने ये माना है कि जो सीखना है वो बच्चे का मानसिक विकास है, उसको शिल्पकला की नॉलेज होनी चाहिए, उसको व्यावसायिक ज्ञान भी दिया जाना चाहिए। वही दोस्तों अधिगम है इनके अनुसार। अगला प्रश्न, ncf 2005 में किस परीक्षा के संबंध में सुधार के लिए सुझाव दिए गए थे? जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि इन्होंने परीक्षा से संबंधित काफ़ी सारे सुधार बताए थे, कई रिफॉर्म इन्होंने बताए थे और उसमें इन्होंने स्पेशली कक्षा 10वीं की परीक्षा को ऐच्छिक बताया था, यानी वॉलंटरी बताया था। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? कक्षा 10वीं की परीक्षा ऐच्छिक होनी चाहिए। अगला, पाठ्यक्रम निर्माण की आवश्यकता क्यों है? क्यों हम करिकुलम बनाते हैं? शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु, लक्ष्य प्राप्ति हेतु, उद्देश्यों के निर्धारण हेतु या फिर सर्वांगीण विकास हेतु। तो क्या दोस्तों होना चाहिए इसका राइट आंसर? दोस्तों एक्चुअली इसका राइट आंसर है शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु। जैसा कि मैंने आपको बताया, करिकुलम क्या है? करिकुलम बना है दोस्तों लैटिन भाषा के शब्द कुरेर से। कुरेर का अर्थ क्या है? दौड़ का मैदान, ठीक है ना। तो दौड़ का मैदान का मतलब यही है दोस्तों कि यह वह क्रम है कि आपको जो आपके गंतव्य पर, यानी कि जो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाता है, ठीक है ना। पाठ्यक्रम वह साधन है जिसके द्वारा शिक्षा के लक्ष्यों की प्राप्ति होती है, ठीक है ना। तो पाठ्यक्रम अपने आप में क्या है? एक साधन है, ठीक है ना। इस साधन से ही आप शिक्षा के लक्ष्यों की प्राप्ति कर सकते हो। आप इससे लक्ष्य के निर्धारण नहीं करेंगे, ठीक है ना। आप सिंपली लक्ष्य की प्राप्ति तो गलत है, क्योंकि ये किसके लक्ष्य हैं भगवान जाने, ठीक है। और सर्वांगीण विकास भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु ही पाठ्यक्रम का निर्माण दोस्तों किया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न, ncf 2000 का भाषा फॉर्मूला है, यानी कि एनसीएफ कितनी भाषाओं पर बल देता है? तो दोस्तों इसमें तीन भाषाओं पर बल दिया गया है, तो ये इसका फॉर्मूला त्रिभाषी फॉर्मूला है, ये आप ध्यान में रखेंगे। तीन भाषाएं कौन-कौन सी है मैं आपको बता देता हूं। इसमें प्रश्न भी बनाया है कि प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा और तृतीय भाषा कौन-कौन सी है। प्रथम भाषा दोस्तों हिंदी बोली गई है, जो कि हमारी राष्ट्रीय भाषा है और राज्य की भाषा भी हो सकती है। द्वितीय भाषा अंग्रेजी बोली गई है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय भाषा है, और तृतीय स्थानीय भाषा जैसे कि पंजाबी, संस्कृत, तमिल हो सकती हैं। तो ये आपकी प्रथम, द्वितीय और तृतीय भाषाएं हैं। तो दो प्रश्न इसमें इस तरह के बन सकते हैं। अगला प्रश्न, ncf 2005 में सुझाव दिया गया है कि सूचना को क्या मानने से बचा जाए। ये थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, क्या मानने से बचा जाए, ऐसा क्या सुझाव दिया गया है, ठीक है ना। तो सूचना को क्या नहीं मानना है? विज्ञान, प्रश्नोत्तर, ज्ञान या विज्ञान? क्या होगा आंसर दोस्तों? ज्ञान। सूचना को कभी भी ज्ञान नहीं मानना है। देखिए दोस्तों, आज के ज़माने में कई यूट्यूब चैनल जो कि एजुकेशन का चैनल खोले हुए हैं, उनका काम सिर्फ सूचना देना रह गया है। सूचना का मतलब है कि पेपर कब होगा, पेपर एक्स, अ, कब, अ, एलटी की तारीख तय होगी, कब पेपर पोस्टपोन्ड हो गया। ये जैसे कि मैंने भी आपको लास्ट टाइम बताया था कि भाई एलटी का पेपर पोस्टपोन्ड हो गया, तो वो ज्ञान नहीं है दोस्तों, वो सूचना है, दैट इज़ इंफॉर्मेशन, ठीक है ना। तो कई ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जो इस समय पर ज्ञान देने की वजह पर सिर्फ सूचना देते हैं, तो आप उसको ज्ञान ना समझिए दोस्तों, वो है सिर्फ सूचना। They are just informer, they are not teachers, okay. तो ये चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि सूचना को ज्ञान मानने से बचें, ठीक है। इंफॉर्मेशन आपको कोई देता है तो वो ज्ञान नहीं है दोस्तों, ज्ञान का निर्माण करना पड़ता है। ज्ञान का निर्माण कैसे होता है दोस्तों? रचनावाद से, कंस्ट्रक्टिविज्म। तो ये कंस्ट्रक्टिविज्म पर आधारित है, यानी कि एक बच्चा अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं कर सकता है, यही रचनावाद है दोस्तों। जो एनसीएफ है वो रचनावाद पर ही आधारित है, ठीक है ना, ये आपको ध्यान में रखना है।
इसके बाद ncf 2005 के अनुसार बच्चों की गलतियाँ क्यों महत्वपूर्ण हैं? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि बच्चे गलतियाँ करते हैं तो वो क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। क्या वो ज्ञान को जीवन से जोड़ती हैं, बोझ को कम करती हैं, या समाधान को पहचानने में सहायता करती है, और या फिर उपरोक्त तीनों। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों, यह समाधान को पहचानने में सहायता करती हैं। देखिए, इनका ये मानना है कि बच्चे जब गलतियां करते हैं तभी आपको सॉल्यूशन मिलता है। जब गलतियां ही नहीं करेंगे तो आपको सॉल्यूशन कैसे मिलेगा? तो जब आप गलतियां करते हैं तो उसी से आपको पता लगता है कि समस्या क्या है और फिर आप उसका समाधान करते हैं। तो गलतियां इसलिए इन्होंने महत्वपूर्ण मानी है। इसके बाद शिक्षा बिना बोझ के, जो कि ncf 2005 का प्रमुख नारा है या स्रोत है, इसका अर्थ क्या होता है? शिक्षा बिना बोझ के यानी लर्निंग विदाउट बर्डन, बालक के बैग का वजन कम करना, विद्यालय में बालकों की संख्या कम करना, पाठ्यचर्या के बोझ को कम करना, या फिर उपरोक्त सभी। तो क्या आंसर होना चाहिए दोस्तों आपके हिसाब से? पाठ्यचर्या के बोझ को कम करना, यानी कि लर्निंग विदाउट बर्डन, पाठ्यचर्या के बोझ को कम करना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। इसके बाद ncf 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए, यानी कि गणित को शिक्षा का केंद्र क्यों बनाया जाना चाहिए? क्या सिफारिश है इनकी गणित के प्रति? गणित अधिक पढ़नी है, कक्षा में पढ़ाए गए टॉपिक को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ना, अन्य विषय कम पढ़ना, या फिर दैनिक जीवन से कोई संबंध नहीं होना चाहिए। क्यों इन्होंने बोला कि भाई प्राथमिक स्तर पे गणित को शिक्षा का केंद्र होना चाहिए? वो इसलिए बोला दोस्तों क्योंकि जो कक्षा में पढ़ाए गए टॉपिक को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ना है, और अगर आपको व्यावहारिक नॉलेज देनी है तो उससे गणित से बढ़िया कोई सब्जेक्ट नहीं हो सकता। क्योंकि गणित में दोस्तों आप क्या करते हैं, आप ऐसी चीज़ें सीखते हैं जो आप व्यवहार में ला सकते हैं। दोस्तों गणित के बिना आप कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं, आप मार्केट में जाके सामान नहीं खरीद सकते हैं, आप पैसों का लेन देन नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। आपको किसी ने बाजार में कुछ सामान खरीदने भेजा तो आपको गणित की अगर आप प्रॉपर नॉलेज नहीं होगी तो आपको कोई भी मूर्ख बना जाएगा। तो इसलिए हमारे व्यवहारिक जीवन में गणित का कितना उपयोग है, इसीलिए इन्होंने गणित को शिक्षा का केंद्र बनाया है और इसीलिए इन्होंने इसकी सिफारिश की है। और इनका मानना है कि गणित में जो भी हम कक्षा में टॉपिक पढ़ाते हैं उसको विद्यार्थी के दैनिक जीवन से जोड़ना अति आवश्यक है। इसके बाद इसी पर एक और क्वेश्चन, ncf 2005 में गणित शिक्षण के बारे में बताया गया है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी, सुगमता और महत्वपूर्ण होना चाहिए। यह महत्वाकांक्षी का क्या मतलब है? इन्होंने बोला है कि गणित शिक्षण महत्वाकांक्षी होना चाहिए, सुगम होना चाहिए और महत्वपूर्ण होना चाहिए, ऐसा ncf में बताया गया है। तो इसमें महत्वाकांक्षी का क्या मतलब है दोस्तों? जो गणित के उच्च उद्देश्य हैं उनकी प्राप्ति से इसका संबंध है। महत्वाकांक्षी का मतलब ही यही है दोस्तों कि जो गणित है उसमें जो गणित के हमारे हायर एम बने हुए हैं उनकी प्राप्ति गणित के माध्यम से होनी चाहिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, गणित का शिक्षण महत्वाकांक्षी होना चाहिए। इसके बाद अगला प्रश्न ncf 2005 में गणित की लंबी आकृति का मतलब है। इन्होंने एक <clears throat> सेंटेंस यूज़ किया है, गणित की लंबी आकृति। देखिए ऐसा क्यों बोला गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि प्राथमिक स्तर पे इन्होंने गणितीय शिक्षा को बहुत जोर दिया है, क्योंकि उन्होंने बोला है कि इसको दैनिक जीवन से जोड़कर पढ़ाया जाए। और <clears throat> क्योंकि हमें पता है कि भाई गणित की जब हम शिक्षा देते हैं तो बच्चों में चिंतन और तर्क की क्षमता पैदा होती है। इसके अलावा उनके अंदर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की एबिलिटी पैदा होती है, यानी कि अमूर्त चिंतन की क्षमता पैदा होती है। तो जब आदमी अमूर्त चिंतन करता है तो वो दोस्तों संकल्पना बना पाता है। तो जब वो संकल्पना बनाता है तो एक संकल्पना को दूसरी संकल्पना से जोड़ लेता है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर है दोस्तों, एक संकल्पना पर दूसरी संकल्पना, ठीक है ना। तो गणित का शिक्षण ही यही आपको हाइपोथेसिस बनाने पर मजबूर करता है। एक आप संकल्पना पैदा करते हो और फिर आप उसको दूसरी संकल्पना से जोड़ देते हो, ठीक है ना। गणित विषय का अगर आपने दायरे को विस्तृत करना है तो इसको दूसरे विषयों के संग जोड़ा जाना आवश्यक होता है। तो आप एक संकल्पना को दूसरी संकल्पना के संग जब आप ऐड करते हो तो ये गणित की लंबी आकृति कहलाती है। यही इनका मोटिव निकल कर आता है। इसके बाद ncf 2005 बल देती है लिखकर पढ़ने पर, रटने पर, करके सीखने पर या फिर पढ़कर सीखने पर। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों करके सीखने पर। ncf 2005 करके सीखने पर बल देती है। इसके बाद ncf 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय से जोड़ने का क्या उद्देश्य है? जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि भाई गणित शिक्षा का क्या उद्देश्य है उनका, शांति शिक्षा भी जोड़ी गई है, सामाजिक अध्ययन भी जोड़ा गया है। सबके उन्होंने दोस्तों बताए हैं कि इस सब्जेक्ट की क्यों नॉलेज देनी चाहिए, यही दोस्तों ncf में बताया गया है। तो इसके अलावा इन्होंने कला शिक्षा को भी जोड़ा है। अब कला शिक्षा के बारे में इन्होंने क्या बोला है, देखिए इन्होंने बोला है कि छात्र छात्राओं में कलात्मक क्षमता का विकास करना है, इसके अलावा उनमें सांस्कृतिक और सौंदर्यात्मक जागरूकता भी उत्पन्न करनी है। तो इसका मतलब ये है कि आपको अपनी सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करनी है और छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना है। यही दोस्तों इसका उद्देश्य है। छात्रों को कलाकार बनाना, छात्रों को कला में निपुण बनाना और कला को रोजगार के रूप में जोड़ना, ये तीनों सही नहीं है। इसके बाद अगला ncf 2005 में गुणवत्ता आयाम शीर्षक के अंतर्गत महत्व दिया गया है। कहने का मतलब है कि जो गुणवत्ता आयाम शीर्षक है उसके अंतर्गत किस चीज़ पर महत्व दिया गया है। अब बात आ रही है गुणवत्ता की, तो मतलब क्वालिटी की, तो आप किसमें सुधार करेंगे क्वालिटी में? पाठ्यक्रम में, ठीक है ना। तो बालकों के लिए संरचित अनुभव एवं पाठ्यक्रम सुधार को इसमें महत्व दिया गया है, क्योंकि आपने पाठ्यक्रम सुधार के लिए ही तो इतना बड़ा फ्रेमवर्क बनाया है ना। तो यहाँ पर राइट आंसर ए होना चाहिए।
इसके बाद एक और महत्वपूर्ण प्रश्न ncf 2005 में सामाजिक अध्ययन में कौन से मुद्दों को शामिल करने की अनुशंसा की गई है, यानी सामाजिक अध्ययन के कौन-कौन से मुद्दे शामिल ncf 2005 में किए गए। <clears throat> विद्यार्थियों के पारिवारिक मुद्दे, विद्यार्थी एवं शिक्षक संबंध, सभी स्तर के विद्यार्थियों के लैंगिक एवं स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे या फिर विद्यालय में अनुशासन संबंधी मुद्दे। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? सभी स्तर के विद्यार्थियों के लैंगिक एवं स्वास्थ्य संबंधी मुद्दे सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत दोस्तों इन मुद्दों को शामिल करने की अनुशंसा एनसीएफ द्वारा की गई है। इसके बाद ncf 2005 के पांच मार्गदर्शक सिद्धांत निम्न में से कौन सा नहीं है? मतलब पांच मार्गदर्शक जो सिद्धांत हैं मैंने अभी आपको बताए थे, उनमें से कौन नहीं है? ज्ञान को विद्यालय के बाहरी जीवन से जोड़ना ये भी है, पढ़ाई रटन प्रणाली से मुक्त हो ये भी है, पाठ्यचर्या को इस तरह समर्थन होगी कि वह बच्चों का चहुमुखी विकास मुहैया कराए ये भी दोस्तों सही है, और परीक्षा को अपेक्षाकृत अधिक लचीला बनाना और कक्षा की गतिविधियों से जोड़ना ये भी सही है, ठीक है ना। तो पाठ्यचर्या का इस तरह संवर्धन हो, ठीक है, ये समर्थन नहीं होगा, संवर्धन होगा, ठीक है। और अगला क्या है, परीक्षा को कठोर बनाना जिससे प्रतिभाशाली छात्रों का चयन हो सके, ये नहीं हो सकता, ठीक है ना। ये आपका जो पांचवा इसका मार्गदर्शक सिद्धांत है उसमें है कि एक ऐसे अधिभावी पहचान का विकास करना जिसमें लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय चिंताएं सम्मिलित हो, ये इसका पांचवा सिद्धांत है। तो ये इसके अंतर्गत नहीं है, तो इसका ऑप्शन ई बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार बच्चों की प्राथमिक स्तर पर भाषा का माध्यम क्या होना चाहिए? प्राथमिक स्तर पे बच्चों को कौन सी भाषा से पढ़ाया जाना चाहिए? अंग्रेजी, संस्कृत, मातृभाषा या फिर उपरोक्त सभी? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों मातृभाषा। मातृभाषा में ही प्राथमिक स्तर की भाषा में पढ़ाया जाना चाहिए। <clears throat> इसके अलावा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कक्षा में एक शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए? एक कक्षा में शिक्षक की भूमिका किस तरीके की होनी चाहिए? एक गाइड के रूप में, एक प्रभुत्वशाली व्यक्ति के रूप में, एक अनुशासित व्यक्ति के रूप में या फिर एक उत्प्रेरक के रूप में? तो इसका राइट आंसर है दोस्तों उत्प्रेरक के रूप में। उत्प्रेरक का मतलब क्या होता है दोस्तों? कैटलिस्ट, ठीक है ना। तो कैटलिस्ट, जैसे आपने देखा होगा केमिस्ट्री में कैटलिस्ट होता है उत्प्रेरक, जिससे किसी भी अभिक्रिया की गति मंद या तेज हो जाती है। तो ऐसा ही काम कहीं ना कहीं एक शिक्षक का होता है क्लास में, उसको एक उत्प्रेरक की भांति कार्य करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एक कैटलिस्ट क्या करेगा, एक कैटलिस्ट अगर आपके सीखने की गति है उसको तेज कर देगा, अगर आप में अनुशासन संबंधी या अनुशासनहीनता संबंधी समस्याएं हैं तो उसको कम कर देगा। तो एक कैटलिस्ट की भांति उसकी भूमिका होनी चाहिए।
इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार बच्चों के आकलन का सही तरीका है। आप बच्चों का सही तरीके से आकलन कैसे कर सकते हैं? उनकी शैक्षिक उपलब्धि से, गृह कार्य से, दैनिक गतिविधियों से या फिर अनुशासन से। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों दैनिक गतिविधियां। आप उनकी दैनिक गतिविधियों का आकलन करके या उनका ऑब्जर्वेशन करके भी उनका आकलन कर सकते हैं। तो आप उनका ऑब्जर्वेशन करिए दैनिक गतिविधियों के आधार पर और फिर उनका मूल्यांकन आप कर सकते हैं। इसके बाद कला विषय को स्कूली शिक्षा के किस स्तर पर शामिल किए जाने पर बल देना चाहिए एनसीएफ के अकॉर्डिंग? प्राथमिक स्तर, पूर्व प्राथमिक, उच्च प्राथमिक। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। इन्होंने प्राथमिक, पूर्व प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर पर इसको शामिल किए जाने की अनुशंसा की है। इसके बाद भीड़ भाड़ वाली कक्षाओं में किस अध्यापन की बात करना निरर्थक है? अगर आपकी कक्षा में बहुत ज़्यादा विद्यार्थी हैं तो किस तरीके का अध्यापन आप नहीं कर सकते? पहला, अनुशासन, सृजनशीलता, व्याख्यान या फिर कहानी अध्यापन। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? सृजनशीलता। कहने का मतलब यह है कि वहाँ पर क्रिएटिविटी नहीं आ पाती, हर छात्र को मौका नहीं मिल पाता कि वो अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते, तो वहाँ पर रचनात्मकता या हम कह सकते हैं सृजनशीलता नहीं आ पाती। दोस्तों भीड़ भाड़ वाली कक्षाओं में क्रिएटिव हम कह सकते हैं सृजनशीलता की बात करना निरर्थक हो जाता है। इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किस सूच पर के आधार पर पाठ्यचर्या के बोझ को कम करने पर बल देती है? जैसा कि मैंने पहले ही बोला कि शिक्षा बिना बोझ के इनका मुख्य सूत्र है, इसको आप ध्यान रखेंगे, शिक्षा बिना बोझ के। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित शिक्षण का लक्ष्य होना चाहिए। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, गणित शिक्षण आपको क्या प्रदान करता है दोस्तों? एक तार्किक ढंग से सोचना प्रदान करता है। इसके अलावा आप अमूर्त चिंतन में अच्छे होते हैं, आपकी लॉजिकल थिंकिंग बहुत अच्छी हो जाती है। तो इस तरह से देखा जाए तो इसका ए और बी दोनों करेक्ट है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ncf 2005 की संस्तुति के अनुसार कक्षा एक एवं कक्षा दो के विद्यार्थियों के लिए मूल्यांकन का सही तरीका होना चाहिए। आप कक्षा एक और दो के विद्यार्थियों का मूल्यांकन करना चाहे, चाह रहे हैं तो क्या सबसे बेस्ट तरीका हो सकता है? परीक्षा के आधार पर, अनुशासन के आधार पर, प्रेक्षण के आधार पर या फिर गृह कार्य के आधार पर। दोस्तों छोटे बच्चों को आप प्रेक्षण के आधार पर उनका मूल्यांकन कर सकते हैं, यानी कि आप ऑब्जर्व करिए बच्चे किस तरीके की एक्टिविटी करते हैं और आप उसके आधार पर उनका मूल्यांकन कर सकते हैं। तो प्रेक्षण के आधार पर आप कर सकते हैं।
अगला, शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या शब्दावली की ओर संकेत करता है। शिक्षा के क्षेत्र में पाठ्यचर्या क्या है? पठन पाठन सामग्री, स्कूल में पढ़ाई जाने वाली पाठ्य वस्तु, विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं, या फिर कक्षा के दौरान शिक्षक और विद्यार्थी में होने वाली चर्चा। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? क्योंकि जैसे कि एनसीएफ ने बताया है कि पाठ्यचर्या केवल पाठ्य पुस्तक केंद्रित नहीं होनी चाहिए, वो विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम होना चाहिए जिसमें हम प्रतिदिन अनुभव प्राप्त करते हैं। तो करिकुलम आपके पूरे विद्यालय जीवन से दोस्तों संबंधित है, इसको आपने ध्यान में रखना है कि विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम जिसमें प्रतिदिन अनुभव विद्यार्थी प्राप्त करते हैं। इसके बाद अगेन क्वेश्चन रिपीट हो गया, 2005 में सुझाव दिया गया जिसमें सूचना को क्या मानने से बचा जाए, जैसे कि मैंने अभी आपको बोला ज्ञान, लेकिन ये अलग-अलग परीक्षाओं में आए हुए हैं तो इसलिए यहाँ पर ये दोस्तों रिपीट हुआ। इसके बाद अगला ncf 2005 सिफारिश करता है कि प्राथमिक स्तर पर गणित की शिक्षा का केंद्र होना चाहिए। फिर से दोस्तों ये एग्जाम में आया था तो इसलिए यहाँ पर आया है। जैसा कि मैंने क्या बोला कि कक्षा में पढ़ाए गए टॉपिक को विद्यार्थियों के दैनिक जीवन से जोड़ना है, ठीक है। इसके बाद विद्यालय शिक्षा का अब तक का नवीनतम राष्ट्रीय दस्तावेज कौन सा है? फिर से रिपीट हुआ है ncf 2005, सॉरी मैंने इसको देख दिया गलती से, ncf 2005। इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 का उत्तरण निम्न में से किससे हुआ है? रविन्द्रनाथ टैगोर के निबंध सभ्यता और प्रगति। इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के दिशा निर्देशों के अंतर्गत क्या-क्या आता है? ज्ञान को स्कूल के बाहर जीवन से जोड़ना बिल्कुल सही, पढ़ाई को रटन प्रणाली से मुक्त बनाना बिल्कुल सही, परीक्षा को अपेक्षाकृत सरल बनाना, लचीली बनाना, तो ये बिल्कुल सही है। तो डी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके पांच मार्गदर्शी सिद्धांत के अंतर्गत ये सभी आते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न फिर से मार्गदर्शक सिद्धांतों पर आधारित है एनसीएफ के। क्या-क्या है? पाठ्यचर्या पाठ्यपुस्तक केंद्रित होनी चाहिए, बिल्कुल गलत नहीं होनी चाहिए। अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत ना समझ जाने वाली अवधारणा को रखना चाहिए, ये भी गलत है। आपको तो उनको नहीं रखना चाहिए ना, अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत ना समझ आने वाली अवधारणा को रखना चाहिए, उनको तो नहीं रखना चाहिए ना, ठीक है। और स्कूल में प्राप्त ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना चाहिए, बिल्कुल सही। ऐसे अधिभावी पहचान की अवहेलना करनी चाहिए जो राष्ट्रीय चिंताओं पर है, ऐसे अभिभावी पहचान की अवहेलना नहीं करनी, उसको लेकर आना है, ठीक है ना, तो ये भी गलत है, ठीक। तो अधिगम प्रक्रिया के अंतर्गत ना समझ आने वाली अवधारणाओं को रखना नहीं है, उनको बच्चों को एक्सप्लेन करना है टीचर के द्वारा। तो यहाँ पर स्कूल में प्राप्त ज्ञान को बाहरी जीवन से जोड़ना चाहिए, ये बिल्कुल सही है।
इसके बाद ncf 2005 के अनुसार सीखना क्या है? एक, ज्ञान के निर्माण की प्रक्रिया, ज्ञान अवरुद्ध करने की प्रक्रिया, सीखना व्यक्ति के विकास को प्रभावित करती है या फिर कोई नहीं। क्या इसका राइट आंसर है दोस्तों? ज्ञान के निर्माण की प्रक्रिया। जैसे कि मैंने आपको बोला एनसीएफ रचनावाद को मानता है, इनका जो ये दस्तावेज बना है कंस्ट्रक्टिविज्म पर बना है, तो ये ज्ञान के निर्माण की प्रक्रिया को मानता है सीखना, ठीक है। इसके बाद ncf 2005 के अनुसार बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र में शिक्षा को किस प्रकार नियोजित करने की आवश्यकता है? अभिरुचि के अनुरूप, आर्थिक स्तर के अनुरूप, सामाजिक स्तर के अनुरूप या फिर शारीरिक स्तर के अनुरूप। इसका राइट आंसर है दोस्तों अभिरुचि के अनुरूप। देखिए यहाँ पर अभिरुचि के अनुरूप ही शिक्षा होनी चाहिए। बाल केंद्रित शिक्षा का मतलब यही है कि आपकी अभिरुचि के अनुरूप ही शिक्षा को नियोजित या प्लान करने की आवश्यकता है, ठीक है। बच्चों में शारीरिक एवं मनोसामाजिक विकास के लिए निम्न में से क्या जरूरी है, आप बताइए। अगर आप शारीरिक विकास करना चाहते हैं तो क्या चाहिए? योग, ठीक है। इसके अलावा सामाजिक विकास करने के लिए आप खेल खेलिए, औपचारिक हो चाहे अनौपचारिक हो, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार कक्षा में शिक्षक की भूमिका कैसी होनी चाहिए, अभी आपको बताया, एक उत्प्रेरक के रूप में। इसके बाद एनसीएफ के अनुसार क्या सत्य नहीं है, ठीक है। पहला, सभी बच्चों में सीखने की क्षमता होती है, बिल्कुल सही। सभी बच्चे स्वभाव से सीखने हेतु प्रेरित रहते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। बच्चे व्यक्तिगत स्तर पर एक ही तरह से सीखते हैं, बिल्कुल गलत, क्योंकि आपको पता है ये बच्चे होगा, बच्ची नहीं होगा। बच्चे व्यक्तिगत स्तर पर एक ही तरह से सीखते नहीं होता है। सब आपने व्यक्तिगत भिन्नताएं ही पढ़ी हैं, इंडिविजुअल डिफरेंसेस पढ़े हैं, सबके सीखने की गति एक तरह की नहीं होती है, तो ये इसका राइट आंसर नहीं है। स्कूल के भीतर और बाहर दोनों जगह सीखने की प्रक्रिया चलती रहती है, बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद एनसीएफ के अनुसार भाषाई अल्पसंख्यक वाले वर्गों के बच्चों को किस शिक्षा को शिक्षा किस भाषा में दी जानी चाहिए। अब ऑफ कोर्स उनको आप किस भाषा में शिक्षा देंगे, जब भाषाई अल्पसंख्यक की बात आएगी उनकी भाषा में, तो आप उनकी मातृभाषा में शिक्षा दीजिए। इसके बाद विभिन्न विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र खुले विमर्श और विविध दृष्टिकोण के माध्यम से लेने की प्रक्रिया को सरल बनाता है। आपने इस रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। देखिए, सामूहिक निर्णय, एकल निर्णय, स्व निर्णय या फिर कोई नहीं, तो इसका राइट आंसर है दोस्तों सामूहिक निर्णय। विभिन्न विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र खुले विमर्श और विविध दृष्टिकोण के माध्यम से आप सामूहिक निर्णय लेने की प्रक्रिया को ये सब चीज़ें दोस्तों सरल बनाती है, ठीक है।
इसके बाद एक और प्रश्न, वही एनसीएफ के अनुसार बच्चों के आकलन का सही तरीका क्या है दोस्तों? दैनिक गतिविधियां। इसके बाद भीड़ भाड़ वाली कक्षाओं में अध्यापन की बात करना निरर्थक है, जैसा कि मैंने आपको बताया, ये सृजनशील अध्यापन की बात करना निरर्थक हो जाता है। देखिए ये प्रश्न अलग-अलग तरीकों से अलग-अलग एग्जाम में आए हैं और इसलिए मैंने इन सभी को शामिल किया है। तो आप देख सकते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन और कितने बार रिपीट होते हैं। यदि बच्चे फेल होते हैं तो वह दर्शाता है, क्या दर्शाता है? अपनी असफलता को, स्कूल की असफलता को, समाज की असफलता को या फिर परिवार की असफलता को। यदि आपके बच्चे फेल होते हैं तो वो स्कूल की असफलता को दोस्तों दर्शाते हैं। इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित शिक्षण का लक्ष्य होना चाहिए। गणित शिक्षण का क्या लक्ष्य होना चाहिए दोस्तों? तार्किक ढंग से सोचना, अमूर्त चिंतन का निर्माण करना, यानी कि अमूर्त योग्यता, अमूर्त चिंतन की योग्यता का निर्माण करना, संचालित करने की योग्यता का विकास करना या फिर उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? उपरोक्त सभी है कि आप तार्किक ढंग से सोचें, अमूर्त का चिंतन का निर्माण करें, उसको संचालित करने की योग्यता का विकास करें। अगला प्रश्न, पर्यावरण की चिंताओं के प्रति जागरूकता को संपूर्ण स्कूली पाठ्यक्रम में व्याप्त होना चाहिए। ठीक है, आप क्या होना चाहिए, कौन सी शिक्षा को पाठ्यचर्या में होना चाहिए दोस्तों? पर्यावरण। ऑफ कोर्स पर्यावरण की चिंता के प्रति अगर आपने जागरूकता फैलानी है तो आपको पर्यावरण शिक्षा को भी स्कूल के पाठ्यचर्या में लाना पड़ेगा। तो यहाँ पर पर्यावरण की नॉलेज देना बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और वैसे भी आपको पता है कि पर्यावरण भी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसके बारे में स्कूल में अब पढ़ाया जाता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। इसके बाद ncf 2005 का मानना है कि पाठ्य पुस्तकों को एक माध्यम के रूप में देखा जाना चाहिए। पाठ्य पुस्तक कैसा माध्यम है? समाज के स्वीकृत मूल्यों को लागू करने के लिए, प्रमुख वर्ग द्वारा स्वीकार की गई जानकारी को प्राप्त करने के लिए, परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए या फिर आगे की जांच के लिए। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? कि इसका राइट आंसर है दोस्तों कि समाज के स्वीकृत मूल्यों को लागू करने के लिए पाठ्य पुस्तक को एक माध्यम के रूप में देखा जाना चाहिए। ठीक है, इसके बाद राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार डैश और डैश सीखने के चरित्र में है। ठीक है, कहने का मतलब ये है कि आपको बताना है कि सीखने के चरित्र में क्या गुण हैं। देखिए, निष्क्रिय सरल नहीं, सक्रिय और सामाजिक, बिल्कुल सही। देखिए, सक्रिय और सामाजिक ये दोस्तों सीखने के चरित्र में है, यानी कि अगर आप सीखना चाहते हैं तो आपको पहले सक्रिय होना पड़ेगा, इसके अलावा आपको सामाजिक भी होना पड़ेगा। तो सीखने के चरित्र में, जैसे हम कहते हैं ना कि यार ये तो इसके चरित्र में है, ठीक है, या ये इसका कैरेक्टर है, तो ऑफ कोर्स सीखने का कैरेक्टर क्या है, सीखने के कैरेक्टर के लिए आपको सक्रिय और सामाजिक होना पड़ेगा।
इसके बाद उच्च प्राथमिक स्तर पर सामाजिक विज्ञान में अवधारणाओं को विकसित करने के लिए सबसे उपयुक्त विधि चुनिए। यानी कि आपने उच्च प्राथमिक स्तर पे सामाजिक विज्ञान के कॉन्सेप्ट को विकसित करना है तो उसकी सबसे उपयुक्त विधि क्या हो सकती है? पाठ्य पुस्तक में दिए गए सवालों के जवाब याद करना, प्रमुख विशेषताएँ सूचीबद्ध करना, निर्देशित प्रश्नों की एक श्रृंखला के माध्यम से सीखना या फिर परिभाषाओं के माध्यम से सीखना। तो इसका राइट आंसर क्या है? प्रमुख विशेषताएँ सूचीबद्ध करना। कहने का मतलब यह है कि आप उच्च प्राथमिक स्तर में सामाजिक विज्ञान की अवधारणाओं को अगर विकसित करना चाहते हैं तो आपको सामाजिक विज्ञान की विशेषताओं को सूचीबद्ध करना पड़ेगा, उनको बताना पड़ेगा कि यह सब्जेक्ट आपके लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इतिहास क्यों इंपॉर्टेंट है? इतिहास हमें हमारी परंपराओं और संस्कृति के बारे में बताता है। भूगोल क्यों इंपॉर्टेंट है? वो हमें हमारे पर्यावरण के बारे में बताता है। आर्थिकी क्यों इंपॉर्टेंट है? यानी इकोनॉमिक्स क्यों इंपॉर्टेंट है? अर्थशास्त्र ना, वो हमें भारत में होने वाली आर्थिक गतिविधियों के बारे में बताता है। राजनीति विज्ञान हमें भारत के संविधान के बारे में जानकारी देता है और भी इनकी कई सारी खूबियां हैं। तो आपको इस तरह की विशेषताएं इसमें सूचीबद्ध करके बतानी पड़ेगी, तभी जाके इनके कॉन्सेप्ट का विकास होगा। इसके बाद सामाजिक विज्ञान में उच्च प्राथमिक स्तर में शामिल है। अभी आप सबको पता होगा कि भाई सोशल साइंस के अंदर क्या-क्या आता है, भूगोल, इतिहास, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र। तो ए इसका ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। इसके बाद संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? देखिए, मैंने आपको पहले ही बताया था कि एनसीएफ को बनाने के लिए एक स्टीयरिंग कमेटी बनाई गई थी, ठीक है। नेशनल स्टीयरिंग कमेटी इसको बोला जाता था और उसके अध्यक्ष थे कौन? प्रोफेसर यशपाल। प्रोफेसर यशपाल के द्वारा ये दोस्तों बनाया गया था और उसके अध्यक्ष थे। डॉक्टर कृष्ण कुमार का भी नाम आप याद कर लो, उस समय पर ये एनसीईआरटी के अध्यक्ष थे, तो कभी हो सकता है कि आपसे ये प्रश्न भी पूछ लिया जाए। एनसीईआरटी द्वारा इसको बनाया गया था, ये ध्यान में रखना है। चौथे नंबर का दस्तावेज है, पांच इसमें अध्याय हैं, बाईस भाषाओं में बनाया गया है। ऐसे प्रश्न आप लगातार याद रखेंगे तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी। सारे फैक्चुअल क्वेश्चन हैं, लगातार आप इनको याद करते रहें और अभ्यास करते रहें। इसके बाद ncf 2005 के अनुसार सामाजिक विज्ञान में शिक्षा का उद्देश्य छात्रों को सक्षम करना है। सामाजिक विज्ञान क्यों पढ़ाई जाए? ठीक, राजनीतिक निर्णयों की आलोचना करने के लिए, सामाजिक राजनीतिक वास्तविकता का विश्लेषण करने के लिए, देश में सामाजिक राजनीतिक स्थिति की जानकारी का प्रतिधारण, या फिर सामाजिक राजनीतिक सिद्धांत के बारे में एक स्पष्ट और संक्षिप्त तरीके से वर्तमान ज्ञान ताकि छात्रों ने आसानी से याद रखें। देखिए, बड़ा अच्छा ये प्रश्न है और इसका राइट आंसर है सामाजिक राजनीतिक वास्तविकता का विश्लेषण। सामाजिक विज्ञान का शिक्षण इसीलिए दिया जाना चाहिए दोस्तों ताकि बच्चों में सामाजिक और राजनीतिक वास्तविकता का विश्लेषण हो सके, उनको पता लग सके कि हमारे देश की राजनीति में क्या हो रहा है, हमारे देश में समाज में क्या हो रहा है। इतिहास हमें यह बताता है, भूगोल हमें यह बताता है, राजनीति विज्ञान बताता है और अर्थशास्त्र भी ये सभी चीज़ें बताती है। तो बच्चा जब इनके बारे में पढ़ता है तो वो एनालाइज कर पाता है कि हमारे देश की आर्थिक स्थिति ऐसी है तो क्यों है, हमारे देश में का पर्यावरण ऐसा है तो क्यों है, हमारे देश में खाद्यान्न का उत्पादन इस तरीके से होता है तो क्यों होता है, वो उनका विश्लेषण कर सके, तो उनको वास्तविकता पता लग सके। हमारे देश में अगर कॉन्स्टिट्यूशन कार्य कर रहा है तो वो कैसे कार्य कर रहा है, उसकी वास्तविकता का उसे विश्लेषण वो कर सके। अगला, एक सामाजिक विज्ञान शिक्षक को प्रभावी होने के लिए निम्न में से कौन सी विधियों को नियोजित करना चाहिए? अगर आप एक सोशल साइंस के टीचर हैं तो आप कौन सी विधि को प्लान करेंगे जिससे कि बच्चे आप पर ध्यान दें? उत्तेजक और रोचक गतिविधियों द्वारा छात्रों की भागीदारी में वृद्धि, हर सोमवार को परीक्षण करके छात्रों के ज्ञान में वृद्धि, मध्यम गति के शिक्षार्थियों के आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए पुरस्कार व्यवस्था अपनाओ, या फिर घर पर परियोजनाएँ सौंपे ताकि माता-पिता को अपने बच्चों के अध्ययन में शामिल किया जा सके। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों? उत्तेजक और रोचक गतिविधियों द्वारा आप छात्रों की भागीदारी में वृद्धि करें, यानी कि आप इस तरह की विधियाँ अपनाएँ जिससे कि आपकी टीचिंग इंटरेस्टिंग हो, उससे उत्तेजना पैदा हो और छात्र उसमें पार्टिसिपेट करें, आपके और छात्रों के बीच में इंटरैक्टिविटी हो, डिस्कशन हो, जिससे कि आपका अधिगम प्रभावशाली हो और बच्चों को सामाजिक विज्ञान में इंटरेस्ट आए। इसके बाद अगला प्रश्न, एनसीएफ के बारे में कौन सा कथन सही है आपको बताना है। यह भारत के विद्यालय शिक्षा के संबंध में एक संवैधानिक संशोधन है, बिल्कुल गलत। यह एनसीईआरटी द्वारा तैयार किया गया दस्तावेज है जो भारत की विद्यालय शिक्षा के संबंध में संस्तुतियां प्रस्तुत करता है, तो बिल्कुल सही। ठीक है, बाकी तो देखने की जरूरत ही नहीं है। भारत में गुणात्मक शिक्षा के संबंध में यूनेस्को और भारत द्वारा हस्ताक्षरित दस्तावेज, बिल्कुल गलत। तो मैंने जैसा कि आपको बताया एनसीईआरटी द्वारा ये तैयार किया गया दस्तावेज है जो भारत की विद्यालय शिक्षा के संबंध में संस्तुतियां प्रस्तुत करता है। इसके बाद अगला और महत्वपूर्ण प्रश्न, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क 2005 ने अपनी समझ कहाँ से प्राप्त करी है? तो मैंने अभी आपको बताया कि ये रचनावाद पर डिपेंडेंट है। ये मानते हैं कि कंस्ट्रक्टिविज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, बालक स्वयं अपने ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं, तो ज्ञान का निर्माण ही इन्होंने सीखना बताया है। ठीक है ना, तो रचनावाद बहुत इंपॉर्टेंट है और यही इनकी समझ का स्रोत है। तो ये थे दोस्तों 70 महत्वपूर्ण एनसीएफ के प्रश्न। आपको आई होप कि ये बच-, ये अच्छे लगे होंगे और आपके आने वाले एग्ज़ाम में ये आपको फ़ायदा पहुंचाएंगे। दोस्तों हम जब इतने बड़े स्तर पर कार्य करते हैं तो कभी कभार हो सकता है कि हमसे कोई गलती हो जाए, तो आप उसकी ओर को ध्यान ना दें, उसको इग्नोर करें और कोशिश करें कि आप जो आपको 95, 98% सही पढ़ाया जाता है आप उसकी ओर ज़्यादा ध्यान दें। कभी कभार 2% हमसे कभी गलती हो जाती है, हालांकि मेरी पूरी कोशिश रहती है कि मैं उसको जल्द से जल्द रेक्टिफाई करूं, क्योंकि जब आप 70-75 क्वेश्चन दोस्तों करवाते हैं तो कभी ना कभी कोई गलती हो जाती है। अभी कल ही मैं एक वीडियो में मैंने एक बहुत सिंपल सा क्वेश्चन मैथमेटिक्स का, बहुत ज-, मतलब कह सकते हैं कि वो क्वेश्चन मैं आंख बंद करके सोते हुए भी कर देता हूँ, लेकिन वो भी मुझसे गलत हो गया। तो ऐसा भी दोस्तों कभी हो जाता है, तो ऐसे को आप माइंड ना करें, आप कोशिश रखें कि आपको हम ऑथेंटिक ज्ञान हमेशा देने का प्रयास करते हैं और आपके लिए जब ज़्यादा मेहनत करते हैं तो कहीं ना कहीं कभी थोड़ा आमूलचूल गलतियाँ हो जाती हैं। तो चलिए इसी के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.